नमस्कार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशी की बारे में तो दोसों और आपकी भी राशी कन्या है तो दोसों आज के इस वीडियो को बिलकुल भी मिशना करें और शुरूश लेकर अंत तक ज बताने वाले हैं दोसों पूरे यूट्यूब पर पूरे सोशल मेडिया पर आप बिल्कुल भी नहीं शुने होंगी ज़ीन दोसों हम को बता दें कि हम आपके राशिक से 35 एशागुन के बारे हम बताने की होंगे लेकिन दोस्तों आज के वीडियो में हम आपके उन- tô 35 गुनों के बारे में बात करने के शुन कर आận शुन कर पर रहे हैं जे दोसों और इनका शमाधान क्या है इनने शबी के बारे में आपको इस वीडियो में मिलेगा कि आपकी जुनकाल में आखिर दुख परिश्यानिया क्यों आ रही है किसकी वज़ा से आ रही है और इनका शमाधान क्या होगा कैसी आप अपने जुनकाल को बहुत तेशुंदर पुर्ष्वक्स बनाश रोखते हैं पर तेक जानकार इस वीडियो में शमायत है तो वीडियो को बीना देखे आप अंदाजा ना लगाए और दोस्तों वीडियो को अंतर तक देखेगा पूरे 35 गुनों के बारे में हम एक एक करके भात करने वाले हैं तो जली दोस्तों वीड भात देखें दोस्तों वीडियो को एक जरू करें और कमेंड बॉक्स में सचे ट्रदैशे जय शिव लिख दें भगवान महाकाल का सच्छे शिव शंकर का आपको शीधा शिरबात प्राप्त होगा दोसली दोस्तों वीडियो को प्रायरम करते हैं दोस्तों आपके अंदर सबसे पहला गुन कि आप शब जो हैं बहुती द्रीव और कठोर दिल के इंशान होते हैं कभी भी अपने आपको किशी से कम नहीं शमझते नमर दुश्रा आपके अंदर छल और कपट देखने को नहीं मिल सकता कभी कबारेशा होता है जो वेक्ति आपके शत छल भी करते हैं आ आप उन्हें माफ भी कर देते हैं नमर दिश्रा कि आप लोग धर में बहुत ज़्यादा आस्ता रखते हैं भक्ती बाप और आपको बहुत ज़्यादा विश्वास होता है नमर चार आपके राशी के जितने भी जातक है उनके अंदर कभी भी भेदभाव और लालत देखने को नहीं मिलते आपके राशी के जर्यातक कभी कभी भी किसी चीज की रालस नहीं करते हैं। जो भगवान ने दिया है उसी में आप खुश रहते हीं। आपका मानना है कि भगवान जो भी हमें देना चाहता है। हमें वह शिवकार है आप किशी के धन दोलत को देखकर किशी की तरप उनकी खुश्यों को देखकर निंदा नहीं करते हैं श्विप अपने कर्म को करते रहते हैं और अपने कर्म पर विश्वास करते हैं और जो मिलता है उन्हें आप बहुत ही श्विक्षा से शिवकार करते हैं शिक्ष आपकी राशी के जितने भी जातक है हमेशा शुकी जिवर वैतित करते हैं बले ही इनके जिवनकाल में बहुत ज़्यादा भागदोड बहुत ज़्यादा चिंताएं होती हैं लेकिन फिर भी आपकी जोन में हमेशा आप अपने कर्मों के नुशार अच्छे खुश्य ढूंड ही लेते हैं वो दोस्तों आपकी कर्म के नुशार आपको शबलता अवश्य मिलती है इसको प्रांति नम्मर शिक्ष गुनिया है कि आप लोग कभी भी बिना शोचे शमझे कोई कदम नहीं उठाते जो भी कार्य आपको करना होता है पहले उसकी जड़ तक जाते हैं उ दोस्तों ये आपकी सबसे अच्छी आदत है और इन्हीं आदत के चलती आपको मान शमान भी प्राप्त होता है नम्मर शाथ आपकी राशी की जो भी जातक है आप लोग हमेशा पेटों की रोग और गुबतांगों की रोग शे परिशान होते हैं आपकी जुनकाल में हमेश पेटों के रोग और गुवत्टांगों के रोग आपको प्रिशान करते रहते हें नम्म्म आठ आप मत्रास को यह हचेशेप प्ता जिया दोस्तों हम आपको बतादें कि हीम्म पर काले तिल ओशी देखने कू जाता ही दोस्तों यकी नाई तो अज्मा कर देख지ना नमर 9, आपकी राशे के जातक में बहुती नयाई देखा जाता है आप लोग नयाई पीरी होते हैं, अपना हो या फिर पराया हो शबी को एक शमान समझते हैं, नयाई के खिलाब आवाज उठाने वाले आप लोग होते हैं या जो भी फिशला करते हैं शही और शत्य करते हैं चाहिए किसी को असाल लगे या पिर किशी को भुरा नंबर दश्ज आपकी मेंतों, अपना लोग बहुत अपहँरा राशीक मेंतों आपका पेशन बन जाता है हमेशा मस्ती बना जीवन आप जिना चाहते हैं चाहे कितना भी दुख आपके अंदर क्यों आजाए लेकिन आपके होटों पर हमेशा मुश्कान रहती है यहाँ देखा जाता है नम्मर 11 आप लोग बहुत ज़्यादा द्यालू और इमंदार होते है आपके द्वार पर कोई कुछ मांगने क्यों आजाए आप उन्हें खाली हाथ नहीं भेशते मदद के तोर पर आप कुछ ना कुछ अवशी उन्हें शाहता करते हैं नम्मर 12 आपके राशी के जो जातक होते हैं दुखों का शामना इसलिए करते हैं क्योंको दोस्तों हमेशा अशा देखा गया है कि आप दूसरे के चक्कर में फंचाते हैं और बात में आपको पस्ता ना पड़ता है कभी कबार दूसरों के चलते तो आप बदनाम भी हो साते हैं दंड भी भरते हैं जिए दोस्तों उनके चलते आप उनकी शजाओं को खुद भुगत लेते हैं जिए दोस्तों नमर 13 आपका यह गुन है कि आपके राशी के जितने भी जातक हैं हमेशा शाप शरल और कुशलता पुरुआ कर राजनेती करते हैं किशी के कपट लेकर किशी के दिल को ठेश पहुँचा कर आप कोई भी राजनेती नहीं करते हैं बिल्कुली शाप दिल से शाप शाप मुह पर बोल देते हैं जिया दोस्वों युपरांती नमर चोधा गुनिया है कि आपको हमेशा बुराया मिलती है चाहे आप किशी के साथ कितना भी अच्छा क्यों ना कर लें लाश्ट में एंड में आपके शाप गलत होता ही है और आप इने बरदाश भी करना नहीं चाहते 19. आप लोग हमेशा एशे इंसान से दुर रहना पशन करते हैं जो गलत वहवार की वेक्ति होते हैं जिनके अंदर गलत गुन होते हैं जो हमेशा बुरायों को ही शिक्छा समझते हैं अगर आप जान जाएं कि यह व्यक्ती चोर है उच्छा का है तो दोस्वों आप कतई ही उनके शात रहना पशन नहीं करते और उन्हें अप जल्द से जल अपने जिवन काल से निकाल देते हैं नमर 16 आप लोग के उपर कितना भी बड़ा शंकट क्यों ना जाए आप लोग घपराते नहीं हैं आप लोग शिर्फ लड़ना जानते हैं अपने करतब पर डटे रहते हैं और जो आपको चाहिए उन्हें हाशिल करकर ही छोड़ते हैं नमर 17 आप लोग लंबे चोड़े होते हैं चोड़े छाती चोड़े माते के आप इंसान होते हैं नम्मर अठारा आप लोगों का देखना बोलना चलना उठना बिटना शब लोगों से अलग रहता है इसलिए ज़्यादा तर लोग आपको बहुत ही ज़्यादा पशंद भी करते हैं जे दोस्तों नम्मर उनीश आपके आँखों में एक अलग शा दिबी शक्ति होता है जिसके कारण किसी के उपर आप नजर उठा के देख ले तो उनके उपर अलग ही जादू साथ चल जाता है और वह आपके बारे में सोचने लगता है कि यह व्यक्ति कौन है नम्मर बीश आपके राष्षी के जातक हमेशा प्यार के और शम्मान की भूके होते हैं यदि कोई आपको कोई प्यार करते हैं तो आप खुशी से जूमने लगते हैं आपका दिल इशा करता है कि आप उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं नम्मर अकेश अक्षर इशा देखा गया है कि आप दुसरों के लिए बहुत ज़्यादा लकी शाबिद होते हैं अगर आप कीशी के भी शात यात्रा पर जाते हैं या पिर कोई कारिश ये बाहर जाते हैं तो उनका काम अवशी बन जाता है नम्मर वाईश आपकी राशी के जातक कभी भी अपने जिंदगी में दुसरों के दखल अंदाजी बरदाश नहीं कर सकते चाहे वो लब पार्णर से हो आपके घर परवार से हो या पिर दोस्ती रिस्तिदारों में हो आप कभी भी अपने शमश्याओं में किसी और को देख नहीं करते किरिफों करने चाहते कि अगरी डखल अंदाजी देखना पशन में करते कितने सी बड़ी सीबड़ी समय्यां हो आप अपने आपकी राश्य के जातक इमंदार और मेहनती होते हैं आप लोग जो कहते हैं उन्हें पूरा करते हैं भले ही थोड़ा देर लगे लेकिन उन्हें पूरा ओश्य करते हैं आप लोग बहुत ज़्यादा त्यागी भी होते हैं किसी के लिए अपना टाइम अपना इमोशन देने के लिए तयार रहते हैं आप दूसरों की भावनाओं को समझते हैं उनकी कद्र करते हैं नमर पचीज आपकी राशी की जो जातक है उनके अंदर यह देखा गया है कि टैलेंट कूट-कूट कर भरा होता है चाहे वो राजनेती हो या पिर शिक्षा का कोई भी छेतर हो आप हर छेतर में अपना विजय का जंदा गारते हैं जया दोस्तों और बहुती बड़ा मुका कारण लोग भी आपका फाइदा उठाते रहते हैं जया दोसों तो आप अपने जियोनकाल में इनका पदलाव करने की चाहत रखें कि जेशा देश है विशा पहेश प्धेश पनाना होगा जया दोस्तों क्योंकि लोहे को अक्षर लोहे की काड़ते हैं तो आप भी अपने शमाज को देखते हुए अपने नजरिया अपने धंग को अवशी बदलें नमर अठाइश आपके अंदर एक एशा गून है जो शबसे अलग और शबसे अच्छी है कि आप कभी भी किशे के अंदर काम करना ने चाहते अपना एक अलग ही अस्तित्यू बनाना चाहते हैं नमर अठाइश आपके राशी के जितने भी जातक है कभी भी अपना अपमान बरदाश नहीं कर सकते हैं नुक्षान बरदाश कर सकते हैं कोई आपको पेशा धन बैमानी कर लिए आप वो भी बरदाश कर सकते हैं लेकिन अगर आपका अपमान हो जाए तो आप वह कतई ही बरदाश नहीं कर सकते नमर तीश आपके राशी के जितने भी जातक है अपने परिवार वालों से बहुत ही ज़्यादा प्रेम करते हैं परिवार में कोई भी संकड आ जाए आप कहीं भी हो दोड़ कर घराते हैं आप आपके अंदर घबराहट सिचा जाती है योग हैं तो आपकी राशी के जातक परिवार वालों के लिए जान निशावर कर देते हैं नमर 31 आपकी राशी के जातक बुरायों से हमेशा डरते हैं आप इसलिए डरते हैं कि कोई जूटी उंगली ना आपके उपर उठा दे कोई किसी का दिल ना टूटे किसी के दिल में आपके लिए कोई शक ना पैदा हो कि कोई आपके बुराई ना करता हो आप इनके लिए बहुत ज़्यादा डरते भी हैं नमर 32 शबचे बड़ा गुन आपके अंदर देखा गया है कि आप लोग जल्दे किशी को उपर बिश्वास नहीं करते जब तक आपका दिल कोई अगला व्यक्ति जीत नहीं लेता आपकी हर एक बात सटिक ना बैट जाए तब तक आप किशी को उपर बिश्वास नहीं करते और एक बार अधी किशी को उपर बिश्वास हो जाए तो शाथ जन्मों तक सलने की कश्मत खाते हैं नमर 33 आप लोगों जोड तोड करने में बहुत ही ज़्यादा माहिर होते ही अपना काम केसे किसी और से निकलवाना हो यह आपके अंदर बहुत ही बड़ा गुन होता है आपनी मीठी बोलिशी अपने मीठी वैवार से आप उनसे अपना काम अवशी निकलवा लेते हैं यह गुन इनके जीवन में थोड़े शमे के बाद कोईने कोई पार्टनर आही जाता है शमे शमे पर शारिक शमंद भी बनते हैं लेकिन शादी से पहले तो एक बार शमंद अवशी बनता है नम्मर 35 आपके राशी के जितने भी शंतान होते हैं ज्यादा तर पुत्री होते हैं यह बह झादक होते हैं पर त्माश म में जितना भी धन है आप उनसे शंतुष नहीं रहते हैं आप हमेशा जितना ऊपके पास है उनसे दुखनी कमानी की चाहरा रखते हैं और आगे कमाते जाते हैं यह आपकी उनन्स की शब्त अच्ची गुण है जो कि आपको बहुत दिया ज़्यादा उज्सायों तेकर लेकर जाते हैं और लोग आपका नाम लेते हैं इतियाश में आपका नाम रचा जाता है और शिग की वजश यह आप पूरी दुनिया पर शबी की दिलों में राज करते हैं तो दोस्तों आज का यह भाईश्वानी आप शिभी को केशा लगा कमेंट करके जरू बताईएगा वीडियो को लाइक करतें दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेश करतें ताकि और शियादिक जानकारिया आप तक सब्सक्राइब पहले पहुँचे धन्यवाद